Yes, good morning students, welcome you to all and welcome to the global world. आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं CDP का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। आप सभी को जैसे पता होगा बहुत सारी बुक जो होती है, किताबें जो होती है, उससे क्वेश्चन हमारी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज वही इंपॉर्टेंट बुक्स जो है उनको हम लोग कवर कर लेते हैं। जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यदि आप दो हज़ार क्वेश्चन की सीरीज़ को बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर जाकर संपर्क कर सकते हैं, जिसके अंदर हमारे सारे CDP यानी बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के दो हज़ार क्वेश्चन रहेंगे। साथ में दो मॉक टेस्ट है, कुछ ग्लोसरी इसके अंदर है और कुछ साइकोलॉजी के नोट्स है। ठीक है, तो ये कंप्लीट पैकेज आपको अभी मिल रहा है वन फिफ्टी रुपीज़ में, तो आप इसे बाय कर सकते हैं। ओके, चलिए सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, चाइल्डहुड एंड सोसाइटी के लेखक कौन है? सबसे पहले जिन पियाजे आपका ऑप्शन है, सेकंड आपका ऑप्शन है सिगमंड फ्रायड, थर्ड ऑप्शन है एरिक एरिक्सन और फोर्थ ऑप्शन है आपके पास कोहेलबर्ग। तो चाइल्डहुड एंड सोसाइटी, देखो यहाँ पर हम लोग जो है आज के सेशन में दस बुक के नाम याद करेंगे। एटलीस्ट दस बुक के नाम तो हम लोग याद कर ही लेंगे। इसके बाद भी कुछ बुक्स यदि बचती है तो कुछ ना कुछ जब हम लोग थ्योरी सेशंस करते हैं उसके साथ साथ एक एक बुक याद कर लेंगे। हार्डली अट्ठारह से उन्नीस किताबों के नाम हमें याद करने हैं, इससे ज़्यादा नहीं करने हैं। ठीक है, तो चाइल्डहुड एंड सोसाइटी बुक के लेखक कौन है? जिन पियाजे, सिगमंड फ्रायड है, एरिक एरिक्सन है या फिर कोहेलबर्ग है। आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा एरिक एरिक्सन। ठीक है, यहाँ पर मैंने बुक के इमेजेस भी डाल दिए ताकि याद करने में हम लोगों को थोड़ी आसानी हो जाए। तो देखो, एरिक एरिक्सन जो है हमारी चाइल्डहुड एंड सोसाइटी बुक के लेखक हैं। चाइल्डहुड, बच्चों का जीवन कैसा होता है, बचपन कैसा होता है और सोसाइटी के साथ उनका किस तरीके से कनेक्शन होता है, ये किसके द्वारा बताया गया है? ये बताया गया है एरिक एरिक्सन के द्वारा। राइट, एक बार और हम लोग इसको रिवाइज भी कर लेंगे ताकि आज के आज सारी चीज़ें याद हो जाएं। अपने ही नवजात पुत्र की सहज क्रियाओं के विकास तथा अनुभव का अध्ययन करने के प्रेयर द्वारा रचित बुक का नाम क्या है? तो ये एक प्रेयर है, ठीक है, इनका पूरा नाम अभी आपको मिल जाएगा। इन्होंने क्या करा था, अपने ही बच्चे के ऊपर जो है पूरा उसके विकास की जितनी भी डेवलपमेंटल जितनी भी प्रोसेस होती है उसका अध्ययन किया था। तो उनकी बुक का नाम आपसे यहाँ पर पूछा गया। देखो, क्वेश्चन को घुमा फिरा कर पूछना हो तो किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। यहाँ पर नाम उनका दे दिया कि प्रेयर ने ये बुक लिखी है, लेकिन उस बुक का नाम क्या है ये आपको अब बताना था। ठीक है, mind of the child, moral judgement of the child, child conception of the world या फिर language and thought of the child. देखो, moral judgement of the child, child conception of the child और language and thoughts of the child, तो जिन पियाजे की है तो एक ही ऑप्शन आपके पास बचता है, माइंड ऑफ the child जो है प्रेयर के द्वारा लिखे थे, क्योंकि उन्होंने अपने ही बच्चे के ऊपर ये सारी स्टडी करके एक बुक लिख डाली थी। ठीक है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? आंसर आपका हो जाएगा mind of the child book के लेखक कौन है? William T prayer. इन्होंने क्या करा था, विलियम ने अपने ही बच्चे के ऊपर पूरी स्टडी करके उसी के ऊपर एक पूरी की पूरी बुक लिख डाली थी। ठीक है, तो प्रेयर मतलब प्रार्थना करते करते क्या हुआ, इनको अपने बच्चे के ऊपर ध्यान आया होगा, जैसे बच्चे के ऊपर ध्यान आया वो कुछ एक्टिविटी कर रहा होगा तो उन्होंने इसको लिखना स्टार्ट कर दिया और ये क्या हो गई, बुक बन गई। जैसे भी आपको लग रहा है ना ट्रिक के थ्रू याद करना है, कैसे भी करना है, बस मेन है कि आपको याद कर लेना है। बच्चों के दिमाग के ऊपर जो इन्होंने एक बुक लिख डाली थी।
राइट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, infancy and human growth and the guidance of the mental growth. ये दो अलग अलग बुक है। सबसे पहला इन्फेंसी एंड ह्यूमन ग्रोथ यानी किशोरावस्था और मानव का जो विकास है वो वाली चीज़, और guidance of the mental growth, mental growth को किस तरीके से गाइड किया जाता है। इन दोनों पुस्तक के लेखक क्या जिन पियाजे हैं, क्या गेस्ले, क्या विलियम जेम्स है, या फिर विलियम प्रेयर इसके लेखक हो सकते हैं, इसके ऑथर हो सकते हैं। तो देखो ये दोनों ही बुक अर्नोल्ड गैसले के द्वारा लिखी गई है, तो आपका आंसर अर्नोल्ड गैसले हो जाएगा जो हमको ऑप्शन में दिया गया था। आप यहाँ से देख सकते हो इन्फेंसी एंड ह्यूमन ग्रोथ के लेखक कौन है, अर्नोल्ड गेल्से, और the guidance of the mental growth in infant and child, यानी कि जो इन्फेंट बच्चा होता है और जो चाइल्ड होता है, ठीक है, बच्चा पहले इन्फेंट होता है जब उसका जन्म होता है, उसके बाद वो चाइल्ड बन जाता है बड़े होते होते। तो ये दोनों ही बुक जो है अर्नोल्ड जो गेस्ले हैं उनके द्वारा लिखित है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, दोनों ही बुक जो है गेस्ले के द्वारा लिखित है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर बढ़े। अगला क्वेश्चन है फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के लेखक कौन है? गिलफोर्ड है, फ्रायड है, ब्रूनर है, जेरोम ब्रूनर इनका पूरा नाम है, और क्रो एंड क्रो है। तो फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के लेखक जो है गिलफोर्ड है, जेपी गिलफोर्ड। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर आपका हो जाएगा जेपी गिलफोर्ड। इसी के साथ आपको एक बुक का नाम और ध्यान रखना पड़ेगा, फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के लेखक कौन हो गए, जेपी गिलफोर्ड, और the behaviour of organism के लेखक कौन हो गए, बी एफ स्किनर। ठीक है, तो ये दो अलग अलग बुक है जो क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के लेखक इसी नाम से आएगी। आप इसको ऐसा ना सोचे कि ये नाम हमको हिंदी में कन्वर्ट करके दिए जाएंगे, ये ऐसा नहीं होगा। जो बुक के नाम है एज it is इसी नाम से आपसे पूछा जा सकता है। हो सकता है कभी ट्रांसलेट कर दिया जाए आ, हिंदी का इंग्लिश में और इंग्लिश का हिंदी में, तो आपसे पूछा जा सकता है। बाकी नाम आपसे इंग्लिश में ही पूछे जाएंगे, तो आप इंग्लिश में ही याद रखें, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के बुक के लेखक जेपी गिलफोर्ड है और the behaviour of organism book के लेखक कौन है, बी एफ स्किनर है। राइट, दोनों नाम आप ध्यान रखेंगे। अगला एक और, और इसी तरीके से नाम आता है the principle of psychology. अगर आपसे पूछा जाए फील्ड ऑफ साइकोलॉजी तो आपको आंसर करना है जेपी गिलफोर्ड, और प्रिंसिपल यानी नियमों की बात करें तो फिर आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर विलियम जेम्स। ठीक है, समझ में आया क्या हमने बोला। अगर आपसे फील्ड की बात कर ली जाए, ठीक है, हम लोग नहीं पढ़ते फील्ड थ्योरी ऑफ लर्निंग, अगर आपसे फील्ड की बात कर ली जाए तो आपको आंसर क्या करना है, जेपी गिलफोर्ड करना है। और यदि आपसे यूं पूछ लिया जाए कि the principle of psychology के लेखक कौन है, तो the principle of psychology के लेखक आपके विलियम जेम्स यहाँ पर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है मनोविज्ञान की आधारशिला माने जाने वाली पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी। अच्छा, सेम क्वेश्चन आ गया अभी जो हम लोग पढ़कर आए थे। प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी के लेखक कौन है, विलियम मैकडूगल, अरस्तु, विलियम जेम्स या फिर विलियम वुंट। तो अभी हमने देखा कि कौन है, विलियम जेम्स है। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं the principle of psychology book के लेखक कौन हो गए, विलियम जेम्स।
अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान की पुस्तकें language and thoughts of the child पहली बुक, दूसरी child conception of the world, ठीक है, और तीसरी है moral judgement of the child के लेखक कौन है। तो अभी मैंने तीनों आपको सेकंड स्लाइड में नाम बताए थे कि ये तीनों की तीनों बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है, जिन पियाजे के द्वारा। आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए सबसे पहला जो आप इमेज देख पा रहे हैं, the child conception of the world, बच्चा जो है दुनिया को किस तरीके से देखता है। The moral judgement of the child, बच्चा जो है दुनिया के बारे में किस तरीके से अपने जजमेंटल अपने व्यूज़ बनाता है, ठीक है। और the language and the thoughts of the child, बच्चों के दिमाग में थॉट्स कैसे आते हैं, लैंग्वेज कैसे आती है, इसके ऊपर जो है तीनों ही बुक किसके द्वारा लिखी गई है, पियाजे के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर आपका हो जाएगा जिन पियाजे। ये रहा आपका क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। ठीक है, ये तीनों बुक जिन पियाजे ने लिखी है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, language and thoughts of the child अगर अलग से भी पूछ लिया जाए, बालक का चिंतन और उसकी भाषा पुस्तक के लेखक कौन है, तो इसका आंसर भी आपका क्या होगा, जिन पियाजे ही होगा। ठीक है, दोनों ही बुक किसके द्वारा लिखी गई है, जो तीन हमने पढ़ी है ये तीनों ही बुक जो है जिन पियाजे के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। कुछ बुक्स के नाम आते हैं। थॉर्नडाइक के द्वारा वैसे तो बहुत सारी बुक लिखी गई है, बहुत सारे रिसर्च पेपर भी हैं, उसमें से दो प्रमुख है। एक तो एजुकेशन अ फर्स्ट बुक, जब हम थॉर्नडाइक की थ्योरी पढ़ते हैं तब ये आता ही है, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के द्वारा लिखी गई है। कौन सी, एजुकेशन अ फर्स्ट बुक। और ह्यूमन लर्निंग जो है, ठीक है, मानव की जो सीखने की प्रक्रिया जो है, ह्यूमन लर्निंग जो है, ये भी थॉर्नडाइक के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। ओके, चलिए इसके अंदर अभी फ़िलहाल हम लोग इतना ही पढ़ते हैं। इसके बाद जो है आ, हमारे एडवर्ड डी थॉर्नडाइक, इनकी और भी बहुत सारी बुक हैं। चलिए तो एक बार सब कुछ रिवाइज हम लोग कर लेते हैं क्योंकि बुक के नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, चाइल्डहुड एंड सोसाइटी के लेखक कौन है, चाइल्डहुड एंड सोसाइटी बुक के लेखक जीन पियाजे, सिगमंड फ्रायड, एरिक एरिक्सन है या फिर कोहेलबर्ग है। तो हमने आंसर क्या किया था, जो चाइल्डहुड एंड सोसाइटी बुक है इसके लेखक है हमारे एरिक एरिक्सन। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, अपने ही नवजात पुत्र के ऊपर जो है उसी की स्टडी को देखते हुए प्रेयर ने जो एक बुक लिखी थी, विलियम प्रेयर ने, उसका नाम क्या है, mind of the child. Answer आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। या फिर क्वेश्चन कुछ यूँ पूछ लिया जाए कि mind of the child book के लेखक कौन है, तो माइंड ऑफ the child जो बुक है इसके लेखक है हमारे प्रेयर, विलियम टी प्रेयर। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अगला क्वेश्चन है, infancy and human growth and guidance of the mental growth, इन दोनों बुक को किसके द्वारा लिखा गया, पियाजे के द्वारा, गैसले के द्वारा, विलियम जेम्स के द्वारा या फिर विलियम प्रेयर के द्वारा। तो विलियम गैसले के, Arnold Gesell sorry Arnold Gesell के द्वारा इनको लिखा गया है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, infancy and the human growth, the guidance of the mental growth in infant and the child, ये लिखा गया अर्नोल्ड गैसले के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के लेखक कौन है। बहुत सी बार हमने पढ़ा भी, बहुत सारे क्वेश्चन आते भी हमारी एग्जाम में, और ये वाला क्वेश्चन तो आपसे पूछा हुआ भी है, ग्रेड टू में हम लोग एक बार कर चुके हैं। फील्ड ऑफ साइकोलॉजी जो बुक है इसके लेखक कौन है, गिलफोर्ड है। आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर option number one, J P Guilford. और अगर आपसे ये पूछ लिया जाए the behaviour of organism के लेखक कौन है, तो बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म के लेखक जो है हमारे बी एफ स्किनर है। ठीक है, बिल्कुल नाम आपको अच्छे से याद रखना है, हल्का फुल्का सभी ऊपर नीचे चेंज हो गया तो यहाँ पर राइटर हमारे चेंज हो जाएंगे। The behaviour of organism के लेखक कौन हो गए, बी एफ स्किनर। और फील्ड ऑफ साइकोलॉजी के लेखक बोले तो जे पी गिलफोर्ड लगाना है, और the principle of psychology बोले तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, विलियम जेम्स यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, मनोविज्ञान की आधारशिला मानी जाने वाली बुक प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी के लेखक विलियम जेम्स हैं। और language and thoughts of the child, child conception of the world और moral judgement of the child book के लेखक कौन है, तीनों ही बुक लिखी गई है जिन पियाजे के द्वारा। आप यहाँ पर इन तीनों बुक्स को देख सकते हो। अगला है language and thoughts of the child नामक बुक है, ये किसके द्वारा लिखी गई है, ये लिखी गई है हमारी जिन पियाजे के द्वारा। ठीक है, और educational of first book and human learning, ये दोनों ही बुक किसके द्वारा लिखी गई है, ये दोनों ही बुक यहाँ पर लिखी गई है थॉर्नडाइक के द्वारा। ओके, एक बुक का नाम और आप चाहें तो अगर कम लग रहा है तो एक दो बुक और हम लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। एक हमसे पूछा जाता है गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, गेस्टाल्ट साइकोलॉजी जो है इसके लेखक कौन है। ठीक है, फील्ड थ्योरी ऑफ लर्निंग का हमने बता दिया गिलफोर्ड है। तो अगर हमसे ये पूछ लिया जाए कि गेस्टाल्ट साइकोलॉजी के लेखक कौन है, तो गेस्टाल्ट साइकोलॉजी के लेखक हमारे कोहलर हैं। ये आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इतने नाम हम लोगों को याद रखने हैं। I think ग्यारह से बारह बुक के नाम हम लोगों ने याद कर लिए। एक और और आप यहाँ पर जोड़ सकते हैं, ऐसे तो बहुत सारी बुक है। ठीक है, आउटलाइन साइकोलॉजी के लेखक कौन है, ठीक है, आउटलाइन साइकोलॉजी के लेखक आपसे पूछ लिया जाए तो फिर आपका आंसर यहाँ पर चेंज हो जाएगा मैकडूगल। I think ये सारी चीज़ें आपने नोट डाउन कर ली होगी। अगले सेशन में हम लोग इनको रिवाइज करते हुए और कुछ बुक्स बची है, क्योंकि मैंने आपको बताया था अट्ठारह से उन्नीस बुक के नाम हम लोगों को याद करने हैं, जिसमें से बारह करीब हम लोग कर चुके हैं, थोड़े से और बचे हैं उनको हम लोग अगले सेशन में कंप्लीट कर लेंगे, राइट। तो आउटलाइन साइकोलॉजी यदि आपसे बोला जाए तो विलियम मैकडूगल आपका वहाँ पर आंसर हो जाएगा। ठीक है, इन चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। ओके, बाकी तो ऑलमोस्ट हम लोग कंप्लीट कर ही चुके हैं जितनी भी इंपॉर्टेंट थी। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है हमारी जिन पियाजे की जितनी भी तीन बुक है, तीन बुक में भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारी जो बुक है वो है the language of the thoughts of the child. ये वाली जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछी भी जाती है, राइट। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और गेस्टाल्ट साइकोलॉजी पूछे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, कोहलर हो जाएगा। इसी तरीके से वर्दीमर की है, जेरोम ब्रूनर की है, हर एक की अपनी अपनी बुक है, लेकिन ये सारी जो इंपॉर्टेंट थी वो हमने आज के सेशन में कंप्लीट कर ली है। ओके, तो मिलते हैं अगले सेशन में। आपका अगला session evening six P M पर होगा, ठीक है, तो ज्वाइन करिएगा वो लाइव।